कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में कहां तक छोड़ा था मैंने पताया था कि जो प्रकास अंसलेशन है उसके लिए कुछ वर्ण कुछ पिग्मेंट यूज होते हैं डिके हमने यह पढ़ insight कि ब्लान्ट होता है हमने यह पढ़ślę है कि प्लांट होता है प्लांट में होती है लीवे लीवे सठीक्टरल सभर भी पर होता है थयलाखविय कोई वह बहुत इंदे क्व होईंस लाइक से सिक्के नूम अ ताहए हम कंपना यह उसपे पाए जाते हैं यह क्या सब फोटो सिस्टम में क्लियर गाई ठीक है और मैंने अपने लास्ट लेक्षर में यह भी बता देंगे सबसे ज़्यादा जो लाइट अवसोशित करता है वह बी है देन ए है देन केरोटिनोइट है मैंने यहां पर भी यह भी क्लियर कर दिया कि 400 और 700 पर सबसे हाई यह प्रकास होता है क्यों कि सबस कि उसके बाद में मैंने फो ओ सिस्टम शुरू कर दिया था फोटो कि सिस्टम इस से मैंने क्या बताय था कि जो कृषकी मेम्बरेन है एस से Eleven का इटी मइम्बरेन है इस पर हमारे पास फोटो शिस्टम पाए जाते है इस तरह से इस तरह से थालरईक की बात कर रही हु और ईस तार से फोटो सिस्टम है थिक है ना बहुत सारे West अभी इस्पैशल दो पन यह है फोटो सिस्टम सेकंड है है और यह है फोटो सिस्टम container पर जो है लोना च्याए है और यह ना शीचान डीपल narrative है कि यह 출स कि हुई थी ना फोन चलाए है तो फोटो सिस्टम S إόक dif टॉन है उटो फोन है सिप्री यह क्या करेंगे जो राइट आएगी लायट आप्जाप करेंगे यह अपने वैवलेंट की दों करेंगा उसके बात क्या होगा यह अपना एलेक्ट्रों दूसरी चगे देगा फिर यह यह पाइगा फिर यह पास करेगा घूम के आएगा और N A D P H यह फूम करेगा देखो मैंने यह अच्छे से समझा दिया था कि एक फोटो सिस्टम में क्या होता है जो फोटो सिस्टम था उसे मैंने था जो सेंटर में होता है वह तो होता है क्लोरोफिल A फिर क्लोरोफिल B फिर केरोटिनोइट्स जैन्थोफिल यह सब भरे होते हैं तो यह क्या करते हैं सब क्या करते हैं अपने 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 पॉडिंग अपनी वेवलेंथ तरंग धिदर्य अब्जाब करेंगे और जाकर किसको पुता देंगे प्लॉर्फिल एको यह सेंटर है यहां पर अभी क्रिया का केंदर है और फिर यह पास करता है फोटो सिस्टम से पर फोटो सिस्टेम वन क्या करेगा आगे जाके रियक्शन करेगा एफ एन आर एंड बनाएगा एन एडी टी एच और यह आगे जाके लाइट रियक्शन करेगा प्रकाशिया बिक्रिया यह देखो मैंने डायट बता दिया हलाकि मैं समझाओंगी इसी तरह से देखो इस डायग्राम पर भी यह दे रखा है हलाकि मैंने समझा दिया कि यहां पर क्या है यह पिग्मेंट से तहीं पर क्लोरोफिल भी है तहीं पर जैन्तोफिल है तहीं पर कैरोटिनोइट से तो यह क् क्या करेंगे क्या करने वाले हैं यह क्या करेंगे पर्टिकुलर अपने अपनी वेवलेंथ अब्जाब करेंगे अब्जाब करेंगे अब्जाब कर लिया इन्होंने सबसे ज्यादा अब्सॉप्शन कौन करेंगा क्लॉरोफर्म बी क्लॉरोफिल बी सबसे ज्यादा अब्जा क्लोरफिल दो कि इस पसा जाएगा जाती इस की पास क्लोरोफिल के पास के पास अब मिर बने भताए तह शार इस सद्धा नम कौन करे गार्बिकल करेगा फिर केंड नमबर पे कं यह वरू करेगा चार के경 से लिख लिख लो फूश्यहा घ्रोट्र.. फिर फूर्थ जैन्तोफिल तो ही क्या करें कि अपनी वेवलेंद की टायट अब्जॉप कर लेंगे तरगंदेडरे की एंद फिर सब किसब करके अपना एक्साइटेड करेंगे किसको क्लोरोफिल एको दिन ये क्लोरोफिल ए जो सबसे पहला एकसेप्टर है यह देखें फोटो सिस्टम सेकिंड एक्टिवेट हो जाएगा तो एक्टिवेशन के दुरान क्या होगा यह अपना एलेक्ट्रोन रिलीज करेगा और यह एलेक्ट्रोन कहां जाएगा फिर अब यह ट्रैवल करेगा और जाना जाएगा फोटो सिस्टम वन के पास फोटो सिस्टम वन के प फिर आएगा फोटो फिस्तम फ उलेंगे फिर एकश और ऐसे यहाँ यहां मिलेंगे था थशयी हैंोट के चाहँ सुल अवा यहां पर देखेँ हो जैसे यहां पर नीची सब्सक्राइए fries खρεेंगे फिर मिलेंगे यहां पर क्या मिलेंगे और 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 यहा यह अपन और अच्छे से पढ़ लेंगे लेकिन उससे पहले थोड़ा बहुत यह पढ़ लेते हैं लाइन्स क्या कहना चाहरी है कि देखो अच्सकिन इतने सारे वलनक क्लो मंधा ओभी है क्लॉर्टलेट यह क्कुलोर। यह करतें रुप्र क्या करते प्रकास संस्छेशन और और भी परफेक्ट बनाएंगे जो अगे बनाथा है दोनों फोटो सिस्टम में पतिक्रिया के इंदर प्रथक होते हैं फोटो सिस्टम वन में अभिक्रिया के इंदर अगे पूर्टोम सिस्टम वन है ना इसको ये भी बोलते हैं यह से यह भी कहते हैं यह कुछ नहीं कूझ बढाएप देखो इलेक्ट्रीज ट्रानसिपोर्ट यह फोर्ट कि δैसके मैं में देखो यहां पर है कि मैंने कुछ जबत लेक्ट्रोन पर वे बन सीकर देख रछान्य करते हैं तो यह चुरूर करते हैं यह देखो यह आ गया light harvesting compound light harvesting compound LHC LHC क्या मुझे कोई बताएगा यहां पर क्या है क्या मुझे कोई बताएगा इसमें क्या मिलेंगे बताओंगी वही तो देखो मैं फिर से कि यहां क्या मिले हो यहां पे लेगा यह मिलेगा क्या कि यहां पे मिलेगा chanthophyll कि एन अर्थ जो light देखो करेगा इसे कम उसे ज्जादा जैसी कैरोटि करेगा आट ब्र में करेंगा इस दिरेखो करेगा अप्सक्तुक्र पर्दियम Than Keq लगता है यह होगता है ये भी अबसार होगा करेंगे लाइट पास प्लम पास हो जाएंगे ये पास होगा तो इस सबस्क्राइब फडर्ण यह नियुक्ष यहां पर कहें यहुद से इसे बोलेंगे और इसे बोलेंगे ल sharid और यह है second यह फोटो system second विलेन्द का पार्ट है यह फोटो सिस्टम का पार्ट है यह उन कि यह यह पर प्रकाश आया यह वाला फॉटो सिस्टम को क्या नाम था एक और नाम बताया था 680 680 ऐसे फ्री में नाम नहीं रखा क्योंकि इतने वेवलेंद की लाइट अब्जॉब करने की हिम्मत रखता है इस वाले पर प्रकाश बढ़ेगा यह कौन सी कितने इनम की लाइट अब्जॉब कर पासता है मैंने यह लिखा था यह लिख रखा है अँब इसको यह भी भोलते हैं तो जैसे इस पर लाइट पड़ी तो यहां के जो मॉलिकूल्स होंगे वह क्या होंगे मैं एक्साइटेड होंगे एक्साइट होने की बाद तो रंद वातिया करें कि अपने एलेक्ट्रों ड्लीज हुआ यह पहुंच गया इलेक्ट्रोन गही जो ग्रहन करने वाला है न रिसेप्टर भाई इलेक्ट्रोन रिलीज हो गए तो कहीं तो पहुंचेगा न तो देन फिर यहां पर पहुंच गया अब यहां पर पहुंचने की बाद क्या होगा यहां पर पहुंचने के बाद क्या होगा यहां पर पहुंचने के बाद क्या होगा अब इलेक्ट्रोन पास होंगे एक के बाद यह उच्छा लेंगे पास होंगे अभी जो पास होंगे ना उन इलेक्ट्रोनों का नाम नहीं दे रखा डायरेक्ट यहां पर देखो लिख रखा है कि electron परिवहन समूं मतलब यहां पर पूरा सेट है यह जो मैंने बताया है यह है यहां पर गया फिर यहां पर गया फिर यहां पर जम किया फिर इसके पास पहुंचेगा तो इन्होंने क्या लिखा नहीं है तो वह कौन-कौन से यहां से लाइट मिल रही है प्रकाश मिल रहा है वाला प्रकाश मिल रहा है तो क्या होंगे यहां के लेक्ट्रोन बेक्साइट होंगे और क्या करेंगे जम्प करेंगे फिर यहां पर इनको लेने वाला बैठा है अब क्या होगा फोटो सिस्टम वन पर क्या करेंगा अब यहां से लेक्ट्रोन उच्छ लेगा बाहर आएगा और यह क्या बनाएगा ए एन एडी प्लस से क्या बनाएगा एन एडी पी एच अब यह जाएगा आगे लाइट रियक्शन में क्या यह बात समझ में आ गई यही यहां पर लिखावाई पूरा का पूरा मैं एक बार और पढ़ देती हूं आपके लिए जो मैंने समझाया है वह पढ़ देती हूं ठीक है अच्छा कहां से पढ़ते हैं फोटो सिस्टम सेकेंड में अभी क्रिया केंदर में मुझूद क्लोरोफिल ए सिक्स एटी एन एम वाले लाल प्रकाश को अशूशित करता है यह जो है ना यह रैड लाइट है आगे दिखते हैं जिससे इलेक्ट्रोन उत्तेजित होके दिखा उत्तेजित होकर प्रमाणुन नाभिक से दूर चला जाता है मतलब एक्साइट होए तो इलेक्ट्रोन क्या होगा अब इलेक्ट्रोन का हुए में चलाता है यहां से एक्साइट हुए अभी कैसे एक्साइट पर लेंग्स्ट और इन्हें रहे हैं इसे पहुत्जाज यहां पहुंचे यहां पहुंचेंगे इनके वर्नकों के पास पहुंचेंगे लेक्टन किसी वर्नक नहीं है सेंब एंद है एक सेड़िए होते हैं इसके जैसे लाइट पनेगी जैसे लगर्त customers रघंप करेंगे अ पहुंच गए यह मैंने जूम करके दिखाया है कि यहां के इलक्ट्रोन एक्ट्रोन यहां के पहुंच जाएंगे फोटो सिस्टम पर जैसे पोचेंगे ना 700 यह वाले पर जैसे पोचेंगे ना इलक्ट्रोन ताजात में बहार आएंगे तो यह एक्साइड होगा दिन फिक्या करेंगा एन डिपी से एपचित होकर यह एन डिए एच प्लस एंड आइड जनायन को बनाते हैं तो यह हो गया आपका इलक्ट्रोन का परिवन कैसे होता है इसे जैड़ स्कीम भी कहते हैं क्यों अदेकर नोज सेल ही है तो अध़ी मिनिस एक्साइट है नहीं ऐन मुक्त है त्वास्ते गया तो यह दुन्ध है यह एक्साइट नहीं था जम इस लिए पर आगीम पना चैनल करेंगे शेतरों collie ग्राहां कि यह यह विए इसफुल्ध आइम कोनेख आतर्म आ letters और्शलक्ट यह अलग से दिया गए तभी मैं अलग से पढ़ा रही हूं इसको यह देखो चोटा सा कॉर्णर में लिखावा है जल का अपकट वाटर मॉलेक्यूल ब्रेकडाउन होगा इसके दो निकल गए दो हाय निकल गया और उसके पास जाएंगे देखा अब कितनी चीज़ा एक्साइट कर रही है प्रकाश तो करी रहा है इतने वेवलेंद का इतने नम का प्रकाश एक्साइट करी रहा है लेकिन इलेक्ट्रोन भी देखो बराबर कांट्रिगूट कर रहे है ठीक है तो यह फोटो सिस्टेम को लगाता जितना यह देर वर्ग करेगा उतनी देर इसको चाहिए अब हैस्टो कहां से आ रहा है जड़ से अब्जॉब किया जा रहा है ठीक है नेक्स्ट चक्रिये एमम आया चक्रिये फॉस्फो इस आने पढ़ने वाले शॉक्त देखो कि अठीक है आप देखंव कि नेकरे ओढ़ी है आप समझ भी anything ने समझें बू değil कि यह है तो यहां से यह एक्साइट हूआ कहां गया इलेक्टरन ग्रही photo system one के पास ये excited में है अब भी excited हो गया इसने अपने इलेक्टरन पास किए इलेक्टरन के सब मुझ को अब तुम्हें पता ही इन्होंने एरो आलग डारेशन में दे दिया है actual में क्या है देखो मैं बताती हो तुम लोगों को यहां पर क्या था p80 था जैसे ही यहां पर electron आए excited हुआ excited हुआ excited हूआ excited हुआ excited हुआ and then उस्ते जित होंकि electron का आए photo system वन पर और एकदम fully क्या है उस्ते जित है ऐकदम excited है तो यहां से क्या करेगा यह अपने एलेक्ट्रोन रिलीस करेगा यह रिलीस किया फिर यहां से वो प्लास्टो क्यूनों ठीक है फिर बाद में साइटोक्राम B6 PC और फिर P700 और फिर क्या था फिर क्या था एक्साइटेड हुआ NP700 अब यह एक्साइटेड है अपने एलेक्ट्रोन रिलीज करेगा और यह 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 आएगा मतलब अब जो है आप समझ गए यह यहां से यहां यहां से यह1 इस रहसे चक्कr काते रहेगा लेसा और एंली यहां पर चकर कातने का मतलब क्या है यहां पर क्य25 मोरी है इस परोसेस में एर एक WEस् नहीं उस्काली झाइगा तो यह चीज चाहिए और लेक्रनीमwszy ब्राइगा है क्या यह लोगई बीड़ी यह गुंग में अब क्लीर ही है और यह जो लिख रखना you no electron का सब्हों यह है लेक्ट्रों का सब्हों एलेक्ट्रों परिवहन समझ में आ गया गार जिस्तरे सçe बताना चाल रहा था गलत नहीं है यह साही है इससे खोल एक हो मैंने इसे आप खूल के समझ दिया वरना डंडाट समझ नहीं पाते भी है कि यह इस इसे पीछे कैसे आ गया यह घ्याग ठीड चाले किया यë बहु लग गएक है यहां मैं थोड़ा सा paragraph read कर देती हूं कि यह और आप theoretically कैसे लिखोगे इसको कैसे लिखोगे मतलब ग्राफ तो यह जो मैंने बनाना था रेजिमेंट जितना हो सकता मैंने possible इसको बना के दिखा दिया है आपको अगर चक्रिये है अगर चक्रिये है तो जिग जग मैंनल में करने की शम्ता होती है अब यह जितना भी दे रखा है ना जो मैंने समझा दिया है ना यह वही है कि जिसमें पहले काम करता है और यह दूसरे करम पर काम करता है ठीक है इस पर क्लिख को एचकरी फॉस्फरेशन कहते हैं बस से मैं वापे से घूम फिर के अपने पास ही आ रहे ह यह चकरी है और अगर यह चकर में तोड़ दूं तो ऐसे जिगजग में बनेंगे और राइट जैड इसकी मफन देख चुके हैं ATP तथा NADPH प्लस दोनों ही इस पर करके एलेक्टरोन प्रवाब में द्वारा संश्रेत होते हैं मतलब ऐसे मैं सोच ना कि एचकरी में ATP नहीं बना इसमें बनेगा लेकिन इसमें ATP जो बनेगा वह कम बनेगा क्योंकि इस टैप हैं यहां पर आके बनता ATP वट यहां पर आके मिलेगा क्योंकि ट्रांसपोर्ट हो गए ना इलक्टरोन आगे इसलिए अब देख़े यह देख रास्जे लिख्रिए पहले हैपन एक मॉल्कूल के साथ मेना एक मॉल्कूल तोड रहे थे कि तब क्या बन रहा था तब बन रहा था है टू एच प्लस एक सिजन और दो इलक्टरोन दो मॉल्कूल यह दो इतना बने गा अब लास्ट एंड फाइनल और अच्छे से पढ़ लेते हैं चक्रिये ए चक्रिये दोनों अपर अच्छे से पढ़ रहे हैं एक बार कि हमें फाइनली बता दो साहब कि कैसे बन रही एटीपी मिल कैसे रही है ठीक है एक बार और मैं अच्छे से समझा रही हूँ अभी तक भी अगर समझ में नहीं आया है कि अभी तक भी क्या चल रहा था क्या नहीं चल रहा था अभी तक भी समझ में नहीं है तो अब समझ में आ जाएगा और और अच्छे से समझ में आ जाएगा मैंने और नहीं से किया बताय है थैसे מה कितने हैं फोंटो सीस्टम कि फोटो सिस्टम है तो फूंटो शुटम में एक का नाम क्या है फोटो सिस्टम सेकंड सबसे पहले मिलेगा और एक मैं फोटो सिस्टम वन अब मैं यह जो टम बोर रही हूं वैसे वैसे मैं इसको यहां पर दिखाती जा रही हूं यह क्या है फोटो सिस्टम सेकेंड यह क्या है फोटो सिस्टम वन क्लियर मैं रियस कर रही हूं मैं क्लियर करती जाओंगी और रियस करती जाओंगी सिंपल क्या मैं इसको P680 बोल सकती हूँ क्या मैं इसको P700 बोल सकती हूँ जी हाँ मैं बोल सकती हूँ चलिए अब देखिए क्या मैंने इसे P60 बोला है photosystem second को बिलकुल क्या मैंने P700 बोला है इसको photosystem 1 को बिल्कुल मेरी इस कर रहे हूँ आप नेक्स्ट पी सिक्स्टी इसका नाम क्यों पढ़ा है क्योंकि इसी लाइट की तरंध दर्ये को अब्जॉब करता है इतने ही लाइट को अब्जॉब करेगा जैसे ही 680 NM की वेवलेंट दोगे आप वैसे ही यह उसको अब्जॉब करेगा इसका क्या कॉंसेप्ट है यह अब्जॉब करता है 700 NM की तरंध दर्ये क्या यह बात क्लियर हो गई क्या मैं यह आप लिख दू यह क्या अब्जॉब करता है कितनी वेवलेंट अब्जॉब करत चलिए नेक्स्ट अब मैं नेक्स्ट चा रही हूं अब स्टेप चालो कर रही हूं अब मैं स्टेप चालो कर रही हूं पी सिक्स एटी में पी 680 में सबसे स्टार्टिक में क्या हो रहा था बॉटम में इसके पास जो edpyphone के पास जो आदर क्या हो रहा था एलेक्ट्रोन एक्साइटेड हो रहे थे एलेक्ट्रोन एक्साइटेड हो रहे थे एलेक्ट्रोन एक्साइटेड क्या जल का ऑक्सीक्रण हो रहा था च्विर्टा अज को ब्रेक हो के एक मॉल्यूक्यूल जल का ब्रेक को के एक अक्सीजन बना रहा है मतलब आधा और एक हडोजन आईन बना रहा है जल का अक्सीक्ण हो रहा है एस नेक्स्ट जो P680 है ठीके इसमें मैंने बताए थे वर्णक पाए जाते हैं पाए जाते हैं कि नहीं पाए जाते हैं दिख दिया मैंने वर्णक पाए जा रहे हैं मैं पॉइंट बता रही हूं अब धियान हुटाव तो समझाओ कि फिर नहीं आएगी चीजे वर्णक एक्साइट्टेड हुए लेक्ट्रॉन کو किस में पास किया फोटोसिस्टम said कि अब इलेक्ट्रोन ऽे फटोसिस्टम से निकल कि किस में पास होंगे वर्णक परिवेहन समू में कि यहां तक बात समय अगई अब यह जो एलेक्ट्रोन पर इवेंस समूं है जो मैंने लिखा है अब मैं देखो समझा रही हूं यहां समझा दिका रहा है कि यह इतना बड़ा यह चीज दिख रही है यह दिख रही है यह यहां पर जलकॉक्सिकर्ण हुआ है दिख रहा है नेक्स्ट देखो अब यहां से क्या हो रहा है क्या यहां से electron transport हो रहा है देखो जैसे ही excited हुआ यह photo system second वैसे ही अपना electron जो transportation है वो कहा करेगा electron परिवेहन समू किसे करेगा प्लास्टो किणोन को प्लास्टो किणोन देखो excited करेगा आगे जाके समू को फिर प्लास्टो किणोन से आगे समू excited होंगे कहाँ पहुचेगा cytokrome B6 पे cytokrome B6 पे पहुच गए हैं यहां पर यह क्या है cytokrome B6 यह बात क्लियर है साइट्रोक्रोम बीसिक्स यहां से एलेक्ट्रोन एक्साइटेड हुआ अब यह कहां जाएगा प्लास्टो साइन पे क्या आया आया यह देखो अब यहां से एक्साइटेड हो के कहां गया देखो इदर अच्छे देखो यहां से एक्साइटेड हो के कहां गया फोटो सिस्टम वन के पास फोटो सिस्टम वन के पास गया यह एक्साइटेड होगा जैसे ही तो यह अपने एलेक्ट्रोन ट्रांस्वर करेगा किसको सबसे पह है FD उसके बाद एलेक्ट्रों किसके पास जाएंगे FNR के पास FNR के पास जाने के बाद क्या होगा कि NADP प्लास चेंज हो जाएगा NADPH में दूसरी खास बात क्या है कि यह प्रकाश भी अब्सक्राइब कर सकता है बीच में कितनी वेविलेंद का 700 NM कि यह बात के लिए आप एक चीज़ और नोटिस कर रहे हैं हमें ATP बनाना है अच्छे से देखिए अब यहां से H प्लस मिला एक मॉ सब्सक्राइब कि अब यहां नधिया ATP-synthes, बहिया, NTP-synthes, हम H+, हमेने ATP बना के दे दो, यह सारे के सारे टकराएंगे आखे, ATP-synthes के, इस complex के, और यह क्य़ करेगा, 1-1 को, मतलब, 2 Hydrogen, 1 ATP ले जाओ, 2 Hydrogen, 2, 1 ATP ले जाओ, दो hydrogen दो 80P ले जाओ तो hydrogen दो 80P ले जाओ hydrogen दो 80P ले जाओ क्या अब समझ में आ गया है मेरे खयाल से अब बैटली समझ में आ गया है कि अब मैं यहाँ पर यह chain पूरी कर देती हूँ electron परीवे हैं समूँ से क्या होंगे electron transfer होंगे किसके पास जाएंगे P700 के पास इसके पास जो जैन्थोफिल हैं कैरोटिनोड्स हैं ट्रोफिल है वो activate होंगे और किसको electron पास करेंगे आगे जाके अब यह P70 है यह activate हो जाएगा अच्छे से और यह आगे पास पास खेल के electron को NADPH बनाएगा मेरे खया से अब अच्छे से clear हो चुका है अच्छे से मैंने clear कर दिये यह चीज़ फोटो सिस्टम सेकेंड की कार्णी भी clear हो गई है फोटो सिस्टम वन की कार्णी भी हो गई लास्ट में इसके ज़ट क्या है ATP मिल रही है hydrogen 2 ATP जाओ hydrogen 2 ATP जाओ आने वाले लेक्चर में हम Kelvin cycle पढ़ेंगे आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले Kelvin cycle के साथ तब तक के लिए thank you